Good morning dear students, welcome to our LKG class. So students, today subject is Hindi. Book name is Shabd Kutir. Today's date is 31st of January 2022 and the day is Monday. So students, let's start. Open your book. Chapter name is तीन वर्णों वाले बिना मात्रा के शब्द। Page number is twenty one. बच्चों आज हम क्या करेंगे, तीन वर्णों वाले बिना मात्रा के शब्द की रीडिंग करेंगे, फिर हम इसे कॉपी में राइट करेंगे। चलिए इसको देखते हैं कैसे रीड करेंगे। ये क्या लिखा है, माँ प्लस हा प्लस ला। ये अलग अलग लिखे हैं तो हम इसको जब मिला के पढ़ेंगे, ये तीनों वर्णों को भी जब मिला के पढ़ेंगे तो कौन सा शब्द बनेगा, मैं है ल, महल। ओके, माँ लिखा है माँ हा ल, तो इसमें कोई मात्रा नहीं है तो हम इसको धीरे से नॉर्मल क्या पढ़ेंगे, मैं है ल, महल। ओके, ये देखिए महल बना हुआ है ना बड़ा सा। नेक्स्ट है का प्लस ला प्लस सा। ये वर्ड अलग अलग लिखे हैं। ये देखिए प्लस का मतलब क्या होता है, जोड़ना। तो जब हम इसे जोड़कर मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या बन जाएगा, कलस, कलस। ओके, का ल स, कलस। ये देखिए कलस रखा हुआ है। नेक्स्ट है बा प्लस टा प्लस ना, और जब इसको जोड़ के पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, बटन, बटन। ये देखिए बटन बनी हुई है। नेक्स्ट है माँ प्लस टा प्लस रा, तो क्या हो जाएगा, मटर, मटर। ओके, देखिए मटर बनी हुई है ना। नेक्स्ट पेज में क्या है, गा प्लस गा प्लस ना, तो क्या हो गया, गगन। ओके, गगन मीन्स क्या होता है, आकाश या आसमान। नेक्स्ट है ना प्लस या प्लस ना, क्या हो जाएगा, नयन। नयन मीन्स आँख। नेक्स्ट है ना प्लस हा प्लस रा, क्या हो गया, नहर। ये देखिए नहर बह रही है ना ये। एंड नेक्स्ट क्या है, फा प्लस सा प्लस ला, क्या हो जाएगा, फसल। ये देखिए फसल लगी हुई है। तो बच्चों आपको ये पहले इसकी रीडिंग करनी है, आप अपनी बुक में ये रीड करोगे, अलग-अलग पहले देखोगे कौन से वर्ड लिखे हैं, फिर जब आप उसको मिला के पढ़ोगे तो आपको पढ़ना है कि कौन सा शब्द बनेगा। ओके, चलिए देखते हैं कॉपी में कैसे राइट करना है इसे। First you have to write C W date and heading तीन वर्णों वाले बिना मात्रा के शब्द। तो आज हमने जो शब्द पढ़े हैं तो वही शब्द हमने यहाँ पे कॉपी में राइट किए हैं। तो आपको सेम वैसे ही बुक से ऐसे ही सेम ऐसे ही करने हैं। पहले आप अलग-अलग लिखोगे फिर उसको मिलाकर लिखोगे। ओके, तो आपको ये वर्क अपने क्लास वर्क में करना है, फिर सेम आपको ऐसे ही होमवर्क में करना है, फिर दोनों वर्क पे क्लिक करके ग्रुप में सेंड करना है। Thank you students, have a nice day.